में नभसकार दोस्तों चलिए पड़तें बिहार करेंट अफेर्स माही 2022 का ओएंजसी रेसेंट्लि पाउंड पेट्रोलियम इन बक्सर एन समस्तीपूर बक्सर और समस्तीपूर में ओएंजसी का रिशार चल रहा था और महां पेट्रोलियम मिला भी है अंडर ओपन एरिया ला सरकार द्वारा नेक्स्ट कोशन देखिए इंडिया लार्जेस्ट गोल्ड रिजर्फ फाउंड इन जम्वी ये जियोलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा बहुत दिनों से रिसर्ट चल रहा था नाइंटी टू में भी यहां खोज की गई थी लेकिन इस पर बहुत है मातरा में रिजर्फ मिला है गोल्ड का और यह जम्वी यिला में मिला है और एरिया का नाम है सोनु एरिया इसका नाम ही है सोनु एरिया ठीक है नेक्स्ट कोशन देखिए काकोलत फॉल यानि जहरना कहाँ पर है किस डिस्टिक में नवादा डिस्टिक में एक और है फॉल करकाटा गड़ यह कैमूर में है यह भी फॉल है जहरना है ठीक है ओन कर्मनासा नदी पर है यह नेक्स्ट कोशन देखिए infant mortality rate यानि बच्चों का मिर्ति उदर परती हजार 2020 में 27 था यानि एक हजार बच्चा पैदे होने पर 27 लोका देत हुआ और यह डाटा है 2020 का ठीक है नेक्स्ट कोशन देखिए बर्थ रेट अब बिहार कितना है 25.5% और यह हाइस्ट है इंडिया का according to 2011 census और लोइस्ट की बात कर ले तो नोट कर सकते हैं अन्डपान इन्नी को भार का है 10.8% ठीक है नेक्स्ट कोशन देखिए के निती सुमार त्वारा गंगा वाटर सप्लाई स्कीम चालू किया गया जिसका नाम है गंगा उद्वत्ती स्कीम ठीक है इस गंगा नदी की पानी को साउथ बिहार के कुछ डिस्टिक में पहुंचाया जा रहा है और कौन-कौन सी जगह पहुंचाया जा रहा है देख लिए नलंदा नवाधा गया बोध गया एन राजगीर यहां पहुंचाया जाएगा इस इस जगों पे गंगा नदी का पानी बिहार का पहला रबर डेम बना है कहां पे फल्गू रिवर में इससे पानी को रोका जाएगा और यह सालो बर उस नदी में फल्गू नदी में पानी एवलेवल रहेगा तीन से पांच फीट के बीच में नेक्स्ट कोशन देखें इंडिया फॉस्ट ग्रीन फिल्ड ग्रेन बेस इतनल प्लांट एस बिन एस्टेबलिस्ट इन पूर्णिया एक परोरा जगह है पूर्णिया में वहीं पे इसका इस्टेबलिश्मेंट हुआ है ग्रीन फिल्ड प्रजेक्ट है और यहां से इतनल का उत्फादन होगा ठीक है नेक्स्ट कॉस्टन देखें यूज ऑफ इतनल इन पेट्रोल एंडिजल इस फिक्स एट ट्वेंटी प्रेंट सरकार ने यह लाउग कर दिया है किया पेट्रोल डिजल में 20 परसेंट तक इतनल को मिक्स कर सकते हैं नेक्स्ट कोशन देखें वियार में कितने कोप्रेटी बेंग है 23 कोप्रेटी बेंग फिलाल है नेक्स्ट कोशन देखें इन सुपॉल सेकेंड सेंटर अफ इंडिया टुए स्टडी रीवर बीन बील्ट यह नहीं पनाया जा रहा है भी इंडिया में यह दूसरा होगा सेंटर जहां रीवर के बारे में रिसर्च किया जाएगा ठीक है पटना अफीम ट्रेडर्स विद ड़ दिसे यह कोशन है कि पहले अफीम का ट्रेड होता था पटना से ठीक है अफीम कूटी भी है पटना सी टी में उसी को तोड़ा जा रहा एक उसन इम्पोर्टेंट है कि पटना से अफीम क जिसको डच भी कहते है नेक्स्ट कुशन देखें बिहार है फर्स्ट रेंग के मसरूम प्रोडक्शन में पूरे देश भर में और हनी में भी यानि सहद में भी रैंक वन है थूरण आउट दूर्टरी देखे नेक्स वोसन सेकेंड बैटनरी कोलेज कहां स्टाट हुआ है कीसन गंज में पहला बैटनरी कोलेज पटना में और दूसरा बेटरी को लेज किसन गंज में खोला गया है इस नाम विल बी सोल बाई कोपरेटी बैंक्स नेक्स वोशन देख लिजे कोपरेटी बैंक के तुरो अभी इस टाम बेचा जाएगा पहले बेंडर लोग बेचते थे लेकिन अब इसको कंसेंट्रेट करके कोपरेटी बैंक को दे दिया गया ठीक है नेक्स्ट कोशन देखे टोटल फर्टिलिटी रेट अफ इंडिया इस कम डाउन तू तू और भी आर का कितना है फर्टिलिटी रेट तू पॉइंट नाइट इसका मतलब एक कपल अगर एवरेज निकला जाए पूरे बिहार का तो तीन बच्चे से भी कम बच्चे पैदा कर रहे हैं ठीक है और पूरे इंडिया का देखे तो दो है ठीक है नेक्स्ट कोशन देखे इस्टेट सेकेंड डॉपलर रडार सिस्टम इन पूर्णिया बनाया जा रहा है डॉपलर रडार सिस्टम पहला फटना में है दूसरा कहां बन रहा है पूरे निया में नेक्स्ट कोशन देखे कोशी मेची रिवर लिंक स्कीम जो है नदी जोडो पर योजना तो भीयार का कोशी कोशी और मेची रिवर को ग्रांट मिला है बारा सरकार द्वारा ठीक है तो इसमें सेंट्रल गवर्मेंट 90% पैसा कर्च करेगी और 10% भीयार सरकार नलंदा इंस्च्चूट अव दलाई लमा बन रहा है कहां पर बन रहा है यह बन रहा है बहुत गया ठीक है नेक्स कुशन देखिए पर्मोवद भागत बन विंटन किलारी है पारा ओलम्पिक में भाग लिये थे और गोल्ड मेटल जीते है और यह बहुत शाली डिस्टिक के रहने वाले है ठीक है नेक्स कुशन देखिए अगरिकल्चर टार्गेट विल बी सेट थूरू बीहान एप्स बीहान एप्स ब्यार गवर्मेंट का एप्स है ठीक है अब इसमें अधिकारी खुद जाएंगे और किसानों से बात करेंगे और उसके हिसाब से टार्गेट सेट होगा कितना धान की खरीद करना है कितना गेहों की खरीद करना है और लास्ट कुशन देख लिजिए मौक्स भूमी गया विल बी नाउ कॉल्ड एस गयाजी अब गया को गयाजी के नाम से जाना जाएगा ओके थांक्यू दोस्तो